Hello students, welcome to wifistudy which is the part of Unacademy. तो आप सभी का स्वागत है। अभी जल्दी से ही सभी सेशन से जुड़ जाइएगा, साथ ही इस सेशन को बाकी स्टूडेंट्स के साथ में शेयर भी कर दीजिएगा, ठीक है। एंड एक बार सभी कमेंट्स करके जरा बता दीजिए कि सभी चीज़ें सही हैं। सो फिर भी हम लोग क्लास को यहाँ पर स्टार्ट कर लेते हैं। चलिए एक बार सभी कमेंट्स करके बता देंगे सभी चीज़ें क्लियर हैं। चलिए वॉइस वगैरह सभी चीज़ें क्लियर हैं। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को भाई, गुड मॉर्निंग। ओके चलिए तो एक बार सभी कमेंट्स करके बता दीजिएगा कि सभी चीज़ें सही है क्या, क्लास में वॉइस वगैरह वीडियो वगैरह सब चीज़ें क्लियर है। तो फिर भाई हम लोग क्लास को यहाँ पर स्टार्ट करते हैं एंड अपने फर्स्ट क्वेश्चंस के साथ में हम लोग अपनी क्लास को यहाँ पर शुरू करेंगे, ठीक है। चलिए चलिए तो डेली की तरह आज भी हम लोग कुछ अपने एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, बट आज की क्लास में जो कि है ये मैंने स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लिए हैं, स्टैटिक जीके के, जिसमें कि आज हम लोग इसमें कुछ अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ में प्लस कुछ न्यू बेस्ड जो कि आपके करंट बेस्ड कुछ फैक्ट आपके रहेंगे वो भी हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे क्लास के अंदर, ठीक है। तो क्लास को सभी के सभी शेयर कर दीजिएगा, साथ ही क्लास को लाइक भी कर दीजिएगा फटाफट से। और आंसर करना स्टार्ट करेंगे, क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पे रहेगा। चलिए जल्दी से बताइएगा। चलिए भी आंसर करेंगे, क्या हमारा आंसर यहाँ पे रहेगा बताइएगा कि भाई भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने 7 जनवरी 2023 को नई दिल्ली में डिजिटल इंडिया के डैश के अवार्ड प्रदान किए हैं। आपको ये बताना है कि कौन से संस्करण के यानी कि कौन से नंबर के एडिशन इस बार इन्होंने डिजिटल इंडियाज के लिए यहाँ पर अवार्ड प्रदान किए हैं। वॉइस कम है, बाकी सभी को भी वॉइस में कोई प्रॉब्लम है क्या? मैं देखती हूँ जरा।
वॉइस में कोई प्रॉब्लम है क्या? ओके, गुड मॉर्निंग। चलिए यहाँ पर देखिएगा, यदि हम इस एडिशन की बात करें तो इस बार यह सेवंथ नंबर का एडिशन यहाँ पर रहा है, जो कि देश में डिजिटल इंडिया को बढ़ावा देने के लिए ये अवार्ड डिस्ट्रीब्यूट किए जाते हैं हर वर्ष। और द्रौपदी मुर्मू यानी कि हमारे देश के राष्ट्रपति जी के द्वारा यह अवार्ड दिए जाते हैं, याद रखिएगा। 2023 में इनका सेवंथ नंबर का एडिशन यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। क्या हो जाएगा, सेवंथ नंबर का एडिशन इनका यहाँ पर हुआ है। आगे आते हैं, नेक्स्ट आंसर कीजिएगा सभी के सभी क्वेश्चन में क्या आप लोगों का आंसर हो जाएगा यहाँ पे बताएंगे भाई। चलिए, तो क्वेश्चन है कि जनवरी 2022 में आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर के लिए रशेल हेहो फ्लिंट ट्रॉफी के लिए किसे नामित किया गया था, बताएंगे क्या हो जाएगा। मैंने क्लास आज टाइम पर शुरू की है, चलिए आंसर करेंगे सभी के सभी क्या हो जाएगा। और साथ ही याद रखिएगा कि शाम को सेवन पी एम भी आप लोगों की क्लास है। सेवन पी एम हम लोग एशियन गेम्स के ऊपर क्लास करेंगे। एशियन गेम्स, एशियन गेम्स 2023 को लेकर के हम लोग क्लास को करेंगे, इसके ऊपर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, तो सेवन पी एम भी जुड़ जाइएगा। चलिए, तो किसको यहाँ पर सम्मानित किया गया है यह आप लोगों को बताना है, यहाँ पर आंसर कीजिएगा क्वेश्चन में क्या हो जाएगा। तो याद रखिएगा यहाँ पर किसको नॉमिनेट किया गया था, तो यह है स्मृति मंधाना। क्या हो जाएगा, स्मृति मंधाना जो की है इनको यहाँ पर नॉमिनेट किया गया था। प्रोपीन का रासायनिक सूत्र क्या है ये आपको बताना है, आंसर कीजिएगा। प्रोपीन की अगर बात करें तो भाई इसका जो कि केमिकल फॉर्मूला है यह क्या है, आंसर कीजिए, बताएंगे सभी। प्रोपीन के रासायनिक सूत्र की अगर बात करें तो भाई इसका केमिकल फॉर्मूला क्या है, आंसर कीजिएगा। इसका केमिकल फॉर्मूला जो कि है क्या है, तो यह है सी थ्री एच सिक्स इसका केमिकल फॉर्मूला है। द नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन नागरहोल और बांदीपुर जैसे भारत के कुछ प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यानों में संरक्षित घरेलू मवेशियों का निकटतम जंगली प्रजाति है? आंसर करेंगे क्या हो जाएगा यहाँ पे सभी के सभी। श्योर, बिल्कुल हाँ, जैसा आपको ठीक लगे। चलिए आंसर कीजिएगा क्वेश्चन में क्या हो जाएगा भाई यहाँ पे बताइए, आंसर कीजिएगा कि कौन से जानवर के लिए यह जाने जाते हैं नागरहोल और बांदीपुर। दोनों की अगर लोकेशन की बात करेंगे तो कहाँ पर है, कर्नाटक राज्य के यह नेशनल पार्क है और यहाँ पर गौर, गौर जो कि है यह यहाँ पर पाया जाता है, जो कि एक डोमेस्टिक कैटल के लिए जाना जाता है। क्या आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन सही आंसर आपका जाएगा। द नेक्स्ट है कि शास्त्रीय नृत्य रूपों को बढ़ावा देने में उनके अद्वितीय अद्वितीय गो योगदान के लिए तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम के निवासी नर्तक के रूप में किसे सम्मानित किया गया है? आंसर कीजिएगा सभी, क्या हो जाएगा। चलिए बताएंगे सभी के सभी के क्वेश्चन में क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा, फटाफट से चलिए। हाँ, कर्नाटक में है जो कि गौर के लिए जाने जाते हैं, यानी कि फेमस जो कि वहां पर देखने के लिए मिलते हैं, यह है गौर। चलिए आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। शास्त्रीय नृत्य रूप को बढ़ावा देने में उनके अद्वितीय योगदान के लिए तिरुमाला तिरुपति देवस्थानम के निवासी नर्तक के रूप में सम्मानित किया गया था। तो यह कौन है? आंसर कीजिएगा सभी के सभी क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, किसको सम्मानित किया गया है? बहुत अच्छे, यामिनी कृष्णमूर्ति को सम्मानित किया गया है। और यामिनी कृष्णमूर्ति की अगर हम बात करें तो यह भरतनाट्यम, काफी बार इनके बारे में पूछा जाता है, Bharatanatyam and Kuchipudi classical dance form से यह रिलेटेड है, ठीक है, याद रखिएगा। सी ऑप्शन आपका सही आंसर रहेगा। द नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस देश ने टोक्यो पैरालंपिक 2020 में सबसे अधिक स्वर्ण पदक जीते थे? बताइए। अभी लास्ट टाइम जो कि पैरालंपिक एंड ओलंपिक गेम्स आयोजित किए गए हैं, तो इनका जो कि आयोजन है यह जापान के कैपिटल टोक्यो में हुआ था, याद रखिएगा। तो आपको बताना है कि सबसे ज्यादा पदक यहाँ पर किसने जीते थे? अमेरिका ने जीते थे। सबसे ज्यादा जो मेडल है इसमें यह जीते थे चाइना ने। चाइना ने 96 गोल्ड मेडल के साथ में टोटल 207 मेडल जीते थे और यह इसमें फर्स्ट नंबर पर रहा था। सेकंड नंबर की बात कर लेते हैं तो ब्रिटेन, ब्रिटेन की पोजीशन सेकंड रही थी, ठीक है। एंड अमेरिका की बात करते हैं तो अमेरिका की पोजीशन रही थी थर्ड, ठीक है। वहीं अगर हम भारत की बात करें तो 19 मेडल्स के साथ में, जिसमें कि हमने 5 गोल्ड जीते थे, 8 सिल्वर जीते थे एंड, अ, 6 हमने ब्रॉन्ज जीते थे, ठीक है। इसके साथ में हमारी जो पोजीशन है यह ट्वेंटी फोर्थ रैंक में हमें मेडल टैली में मिली थी। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन आप लोगों का आंसर यहाँ पे रहेगा। द नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस देश ने 3 एशियाई खेलों की मेजबानी की है? बताइए। अभी हाँ, एशियन गेम्स की अगर बात करें तो 2022 वाले जो एशियन गेम्स है ये आपके 2023 में आयोजित किए जा रहे हैं एंड आज 8 अक्टूबर है जो कि आज लास्ट डे है, ठीक है। तो आज ये क्लोज यानी कि कंप्लीट हो जाएंगे और सभी के सभी इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं वो हम लोग सेवन पी एम की क्लास में डिस्कस करेंगे। तो आप सभी सेवन प्लस सेवन पी एम की क्लास में जरूर आ जाइएगा। हाँ बिल्कुल, चलिए आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा? कौन सा देश है जिसने कि सबसे ज्यादा बार एशियन गेम्स की मेजबानी की हुई है? ये आप लोगों को बताना है। सभी के सभी आंसर करेंगे, क्या हो जाएगा क्वेश्चन में बताइए।
चलिए आंसर कीजिएगा सभी, क्या आपका साउथ अफ्रीका नहीं है बल्कि साउथ कोरिया है। साउथ कोरिया की बात करें तो साउथ कोरिया ने 1986 में मेजबानी की थी, 2002 में मेजबानी की थी एंड 2014 में मेजबानी की थी। इसने तीन बार मेजबानी की हुई है, ठीक है। वहीं एशियन गेम्स की हम लोग बात करें तो करंट टाइम में आप जानते ही हैं 2022 वाले जो कि 2023 में आयोजित किए जा रहे हैं, इनका आयोजन हो रहा है चाइना में, ठीक है। एशियन गेम्स का भी आयोजन चार वर्ष के गैप में यानी कि फोर इयर्स के गैप में इनका आयोजन होता है। तो आने वाले 2026 में आयोजित किए जाएंगे, देन उसके बाद 2030, देन नेक्स्ट 2034 में आयोजित किए जाएंगे। अब 2026 की बात कर लेते हैं, कहाँ पर होंगे, बताएगा कोई मुझे आंसर करके? 2026 में एशियन गेम्स का आयोजन कहाँ पर होगा, कोई आंसर करेगा? जल्दी से आंसर करके बताएंगे क्वेश्चन में क्या हो जाएगा भाई, फटाफट से। चलिए श्योर, ठीक से चेक कर लीजिएगा उसमें। आ, यहाँ पे पैरालंपिक पूछा गया है, आप ओलंपिक की बात कर रहे हैं। अपना जो आपने गूगल पर चेक किया है ना उसको दोबारा से ठीक से चेक करो। चलिए क्या हो जाएगा, तो ये आयोजित किए जाएंगे जापान में, ठीक है। 2030 में कतर में आयोजित होंगे। एंड 2034 की बात करें, जे आ, कतर हो गया, सऊदी अरब, सऊदी अरब, सऊदी अरब, ठीक है, याद रखिएगा। और ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, अच्छे से याद कर लीजिएगा क्योंकि इस ईयर में एशियन गेम्स का आयोजन चल रहा है एंड स्पोर्ट के ऊपर क्वेश्चंस आपके बनते ही हैं, ठीक है। क्वेश्चन है कि बक्सर के युद्ध में अंग्रेज अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था, साथ ही बक्सर का जो कि युद्ध है यह किस ईयर में हुआ था। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा इस वक्त। चलिए बाकी ध्यान से चेक किया करो, नहीं तो तुम तो अगर चीटिंग भी करोगे तो भी गलत कर दोगे। चलिए आंसर कीजिएगा, कम से कम वो कहते हैं ना कि चीटिंग करने के लिए भी टैलेंट होना चाहिए। आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा? 1764, बहुत अच्छे, 1764 में यह हुआ था, ठीक है, जो कि उस समय पर ईस्ट इंडिया कंपनी की साइड से यहाँ पर कौन था, हेक्टर मुनरो था। कौन था? हेक्टर मुनरो था। और इनके अपोजिशन में यानी कि बक्सर का जो युद्ध है, एक तरफ ईस्ट इंडिया कंपनी यानी कि ब्रिटिश आर्मी थी, एक तरफ थी ब्रिटिश आर्मी एंड दूसरी तरफ दूसरी तरफ मीर कासिम, मीर कासिम एंड सिराजुद्दौला, ठीक है, और साथ ही यहाँ पर मुगल शासक जो कि शाह आलम सेकंड था। ये तीनों एक, ये तीनों थे एक साइड, जिसमें कि जो जीत है वह ब्रिटिश आर्मी की हुई थी। एंड इसके चलते इन्हें 1765 में इलाहाबाद की संधि करनी पड़ी थी। इलाहाबाद की संधि इन्हें करनी पड़ी थी, यानी कि ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद। ठीक है, आगे बढ़ चलते हैं क्वेश्चन पर। आंसर करेंगे कि चंगाई नृत्य किस भारतीय राज्य से संबंधित है, बताएंगे। आंसर कीजिएगा, बताएंगे कि भाई चंगाई नृत्य जो कि है यह किस राज्य से रिलेटेड है। आंसर करेंगे सभी के सभी क्वेश्चन में क्या हो जाएगा। चलिए, क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा? चंगाई उत्सव, बहुत बढ़िया। क्या हो जाएगा? चंगाई उत्सव जो कि है यह नागालैंड में मनाया जाता है। नागालैंड राज्य से यह संबंधित है, जो कि यहाँ की चंग, इन्हें चंग भी कहा जाता है एंड इन्हें चंगाई ट्राइब भी कहा जाता है। ठीक है, जो कि नागालैंड राज्य में देखने के लिए यह मिलती हैं। सो इनके द्वारा ही इस महोत्सव का आयोजन किया जाता है। इसके साथ ही नागालैंड का जो कि हॉर्नबिल फेस्टिवल है, ये सबसे मेन फेस्टिवल है और जिसके बारे में अक्सर क्वेश्चन आप लोगों से पूछा भी जाता है। द नेक्स्ट है कि बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल क्या है, बताइए। बांग्लादेश का जो राष्ट्रीय फल है यह क्या है? आंसर कीजिए सभी। क्लास को भी लाइक कर दीजिएगा और शाम को याद रखिएगा, मैं बार बार आपको बता रही हूँ, शाम को सेवन पी एम हम लोग एशियन गेम्स के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे, तो सभी शाम को सात बजे जुड़ जाइएगा। ठीक है, चलिए बांग्लादेश के हम लोग नेशनल फ्रूट की बात कर लेते हैं, तो यह है कटहल, और ये हमारे एक और पड़ोसी देश का नेशनल फ्रूट है। क्या आप बता सकते हैं कि वह कौन सा है? हमारे ही पड़ोसी देशों में से यह है एक और हमारे पड़ोसी देश का नेशनल फ्रूट है। क्या आप बता सकते हैं किसका है? आंसर कीजिए। बाकी यहाँ पे हम लोग अनार की बात कर लेते हैं, तो स्पेन का, स्पेन का नेशनल फ्रूट है। मैंगो की बात कर लेते हैं तो भारत का नेशनल फ्रूट एंड पाकिस्तान का भी नेशनल फ्रूट है। ठीक है, एप्पल की बात कर लेते हैं। एप्पल की बात करेंगे तो जैसे कि फ्रांस हुआ है ना, एंड ऑस्ट्रेलिया हुआ, ऑस्ट्रेलिया हुआ, इनका जो नेशनल फ्रूट है यह है एप्पल है। बताइए किसका है? म्यांमार का है। अच्छा ठीक है, याद रखिएगा, कोशिश अच्छी थी। श्रीलंका, श्रीलंका का नेशनल फ्रूट है एंड बांग्लादेश का नेशनल फ्रूट है। अब आपको एक नाम से दो देशों के नेशनल फ्रूट याद हो जाएंगे। ठीक है, क्या हो जाएगा? बांग्लादेश का है एंड श्रीलंका का नेशनल फ्रूट है। द नेक्स्ट आगे आ जाते हैं। निम्नलिखित में से संगीतकारों और उनके वाद्य यंत्र की कौन सी जोड़ी गलत है? आंसर कीजिएगा। SSC का फेवरेट टॉपिक बताएंगे।
चलिए SSC का ये फेवरेट टॉपिक है, आंसर कीजिएगा सभी, क्या हो जाएगा बताइए जरा। बिस्मिल्लाह खां की बात करते हैं तो यह शहनाई से रिलेटेड है, सही बात है। पंडित राम नारायण की बात करते हैं तो इन्होंने कहा है कि यह सरोद से रिलेटेड है। सरोद की अगर बात करें तो अली अमजद खान, अली अमजद खान जो कि है यह इनसे रिलेटेड है सरोद से। और अगर हम पंडित राम नारायण की बात करें तो यह सारंगी से रिलेटेड है। सारंगी, सारंगी जो इंस्ट्रूमेंट है उनसे यह संबंधित है। बाकी एन राजम यह वायलिन से रिलेटेड है एंड यहाँ पर पंडित रविशंकर की बात करें तो सितार से रिलेटेड है। ठीक है, इनके बारे में आप सभी याद रखिएगा। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर कीजिएगा। सिस्मोग्राफ का उपयोग डैश मापने के लिए किया जाता है, बताइए। सिस्मोग्राफ की अगर बात करें तो किस चीज को मेजर करने के लिए इसका यूज किया जाता है, आंसर कीजिएगा। वर्षा अवक्षेपण या फिर भूमिगत जल स्तर, भूकंप या भूमिगत खनिज सामग्री। चलिए चलिए आंसर कीजिएगा सभी के सभी क्वेश्चन में क्या हो जाएगा यहाँ पे बताएंगे। ओके, बहुत अच्छे। सिस्मोग्राफ की बात कर लेते हैं तो अर्थ क्यूब को मेजर करने के लिए इसका यूज किया जाता है। ठीक है, जल्दी जल्दी आंसर करो। अपने जो क्वेश्चंस है ना ये फिफ्टी प्लस क्वेश्चंस हैं हमारे, एंड ट्राई कीजिएगा कि विद इन वन आवर के अंदर हम लोग इसको कंप्लीट कर लें। शाम की भी क्लास के लिए क्वेश्चंस रेडी करने हैं क्योंकि शाम का जो टॉपिक है वो काफ़ी बड़ा है एशियन गेम्स के ऊपर, तो मुझे थोड़ा उसके लिए टाइम चाहिएगा। आंसर करेंगे सभी के सभी क्या रहेगा। कुंभी लोक नृत्य की अगर बात करें तो यह किस भारतीय राज्य की महिलाओं द्वारा किया जाता है? कुंभी जो लोक नृत्य है यह जनरली फेस्टिवल के टाइम पर इसका आयोजन किया जाता है, जो कि महिलाओं के द्वारा ग्रुप में यह परफॉर्म किया जाता है। जैसे कि राउफ होता है ना जम्मू कश्मीर में, महिलाएं एक दूसरे को इस तरह से हाथ से कमर पकड़ करके एक जॉइंट ग्रुप बना लेती हैं और तब वह डांस करती हैं। इसमें पुरुष भी पार्टिसिपेट करते हैं, यानी कि मेंस भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और इसका जो आयोजन है यह है तमिलनाडु राज्य में होता है। सही बात है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं कि अमृत यानी कि Atal mission for reservation and urban transformation mission, ये इसकी फुल फॉर्म है। तो आपको बताना है कि इसे 2015 में भारत सरकार के द्वारा जो लॉन्च किया गया था इसका टारगेट क्या था, आंसर कीजिएगा। चलिए आंसर करेंगे क्या हो जाएगा। मुझे लगता है कि इसके नाम में से ही आप समझ सकते हैं कि इस स्कीम को जो लॉन्च किया गया था 2005 में, सॉरी 15 में, यह किस लिए लॉन्च किया गया था।
अच्छी बात है। चलिए, सो क्या हो जाएगा कि भाई सीवरेज के बाद में जल आपूर्ति के लिए इसको लॉन्च किया गया था अमृत, यानी कि एक तरह से अमृत, इट मीन्स वाटर की सप्लाई के लिए, पूर्ति के लिए इसे लॉन्च किया गया था। वर्ष 1932 में स्थापित हरिजन सेवक संघ के संस्थापक कौन थे? कल सेवन पीएम की क्लास में ही ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को कराया था, तो आंसर कर दीजिए जरा, क्या हो जाएगा। बिल्कुल जैसे ही हरिजन शब्द आ जाए, चाहे हरिजन मैगजीन की बात करें, है ना, या हरिजन शब्द की बात करें, या फिर इस संघ की बात करें, क्या रहेगा कि महात्मा गांधी जी के द्वारा इसकी स्थापना की गई है, वो भी 1932 में। द नेक्स्ट है कि पैरालंपिक 2020 में भारत की रैंक क्या थी, आंसर कीजिएगा। और भारत ने कितने मेडल जीते थे, कितने मेडल्स हमने जीते थे, आंसर कीजिएगा। फर्स्ट नंबर पर तो आप जान ही चुके हैं कि फर्स्ट रैंक पर रहा था चाइना, ठीक है, 96 गोल्ड के साथ में 207 टोटल मेडल जीते थे चाइना ने पैरालंपिक गेम्स में। आंसर करेंगे ये क्वेश्चन में मैंने बिल्कुल अभी आप लोगों को बताया है। ट्वेंटी फोर्थ पोजीशन रही थी, चौबीसवीं नंबर की रैंक रही थी मेडल टैली में भारत की। एंड हमने पांच गोल्ड जीते थे, प्लस एट हमने सिल्वर जीते थे, प्लस छह हमने ब्रॉन्ज जीते थे, तो टोटल कितने हो गए, नाइनटीन मेडल्स हमने जीते थे, ठीक है, याद रखिएगा। एंड अगर ओलंपिक की बात करें, इस बार हमारा पैरालंपिक में, इस बार जो कि टोक्यो ओलंपिक एंड पैरालंपिक रहे हैं ना, तो भारत का सबसे अच्छा प्रदर्शन रहा है। और ये बहुत अच्छी चीज है कि इस बार के जो एशियन गेम्स हुए हैं ना, अभी तक की अगर हम बात करें 1951 से लेकर के अभी तक की, तो एशियन गेम्स में भी भारत का अब तक का सबसे अच्छा प्रदर्शन रहा है। ओलंपिक गेम्स में अगर हम बात करें, अभी टोक्यो ओलंपिक की अगर बात करें, तो इसमें भारत ने सात मेडल जीते थे, एक गोल्ड मेडल के साथ में, ठीक है, एक गोल्ड प्लस दो सिल्वर एंड बाकी आपके चार यहाँ पर ब्रॉन्ज जीते गए थे, ठीक है। द नेक्स्ट है कि भाई आपको बताना है कि शाहिद परवेज खान एंड बुद्धादित्य मुखर्जी और अनुष्का शंकर निम्नलिखित में से किस संगीत वाद्य यंत्र से जुड़े हैं? आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा, चलिए बताएंगे फटाफट से। चलिए आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा। चलिए आंसर करेंगे, क्या रहेगा बताएंगे। वीणा से जुड़े हैं या संतूर से या सितार से या फिर सरोद से जुड़े हुए हैं? चलिए सभी के सभी आंसर करेंगे क्वेश्चन में, क्या हो जाएगा, चलिए बताएंगे किस इंस्ट्रूमेंट से यह जुड़े हुए हैं, आंसर कीजिएगा क्वेश्चन में। चलिए बिल्कुल सही बात है, इनकी अगर बात करें तो यह सितार से जुड़े हुए हैं, ठीक है। एंड सितार के जनक के रूप में, यानी कि फादर ऑफ सितार की अगर बात करते हैं तो कौन जाने जाते हैं? अमीर खुसरो।
अमीर खुसरो जाने जाते हैं। द नेक्स्ट है हमारा अगला क्वेश्चन, उस तत्व की पहचान करें जो आधुनिक आवर्ती सारणी के समूह वन से संबंधित नहीं है। आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा? Identify the element which, which does not belong to group first of the modern periodic table. Answer कीजिएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्या आंसर आपका यहाँ पे रहेगा? चलिए, कौन सा है जो कि ग्रुप वन से रिलेटेड यहाँ पर नहीं है, बताएंगे। चलिए बिल्कुल सही, क्या हो जाएगा? सो यह रहेगा आपका हाइड्रोजन। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन। क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन जो कि है सी ऑप्शन, ये आप लोगों का सही आंसर रहेगा। ठीक है, याद रखिएगा, जो कि ग्रुप वन से यह क्षार धातुओं में यहाँ पर शामिल है। ठीक है, द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर बढ़ चलते हैं, सभी आंसर करेंगे क्वेश्चन में क्या हो जाएगा। द नेक्स्ट आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा आप लोगों का क्वेश्चन में बताएंगे। आंसर कीजिएगा कि हरित क्रांति से जुड़े महत्वपूर्ण स्थानों में से एक भारतीय भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान है। आपको बताना है कि यह कहां पर आपका रहेगा। चलिए आंसर कीजिएगा सभी के सभी। यदि हम भारतीय यहाँ पर अगर हम इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात करेंगे तो यह कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है, याद रखिएगा। और अगर आप लोगों से ये पूछा जाए कि आ, कि एग्रीकल्चर रिसर्च मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, तो इसके बारे में याद रखिएगा कि वह आपका साउथ इंडिया में है, ना कि वह दिल्ली में है। ठीक है, अगर मैनेजमेंट की बात करेंगे तो दक्षिण भारत में उसकी लोकेशन है। चलिए द नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, सभी के सभी आंसर कीजिएगा। ओके, चलिए आप लोग इस क्वेश्चन में जरा आंसर करेंगे फटाफट से, क्या आंसर आपका रहेगा यहाँ पे बताएंगे। चलिए, सत्याराम रियांग को होजागिरी नृत्य शैली को बढ़ावा देने के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया, वह निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर करेंगे सभी के सभी क्वेश्चन में क्या हो जाएगा। चलिए, किस राज्य से ये है यहाँ पर संबंधित है, ये आप लोगों को बताना है। चलिए क्या हो जाएगा बताएंगे।
चलिए बिल्कुल, इसमें अगर हम बात कर लेते हैं तो होजागिरी नृत्य शैली की बात की गई है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर आप लोगों का त्रिपुरा राज्य हमारा सही आंसर रहेगा। एक बार मैं हाइड्रोजन वाला और रिपीट कर देती हूँ, पहले आप लोग इसका आंसर करेंगे। डैश की दक्षिणी श्रृंखला में मावसिन राम में दुनिया में सबसे अधिक औसत वर्षा होती है। आपको बताना है कि इसकी लोकेशन कहाँ पर है। आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। चलिए आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा चलिए बताइएगा, क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा फटाफट से। चलिए चलिए आंसर करेंगे, बिल्कुल सही बात है। इनकी अगर हम बात करते हैं तो यह खासी हिल्स में इसकी लोकेशन है, जो कि आप सभी जानते हैं कि मौसिन राम की अगर बात की जाए तो मौसिन राम जहां पर की औसतन यानी कि एवरेज वर्षा की अगर बात करें तो भारत में ही नहीं बल्कि वर्ल्ड में भी सबसे ज्यादा वर्षा के लिए यह एरिया जाना जाता है, जो कि इसकी लोकेशन चेरापूंजी से लगभग 16 किलोमीटर दूरी पर ही यह यहाँ पर पड़ती है, ठीक है, याद रखिएगा। और आ, सबसे ज्यादा वर्षा वाला क्षेत्र मौसिन राम सेकंड नंबर पर चेरापूंजी है और इनकी लोकेशन की बात करेंगे तो मेघालय राज्य में है। अब बात कर लेते हैं इस वाले क्वेश्चन पर आपका जो कि यहाँ पर है। इसमें था कि उस तत्व की पहचान करें जो कि आधुनिक आवर्त सारणी के समूह वन से संबंधित नहीं है। तो इसमें अगर मैं सोडियम की बात करूं, लिथियम की बात करूं, रुबिडियम की बात करूं तो यह आपके अल्काई मेटल्स के लिए जाने जाते हैं ग्रुप वन में। लेकिन इनमें जो हाइड्रोजन है जो कि आप कह रहे हैं कि फर्स्ट पर ही है, बट ये अल्काई मेटल्स में शामिल नहीं है। वैसे तो चारों के चारों ये आपके ग्रुप वन में ही है, ये भी ऐसा नहीं है कि यह ग्रुप वन में नहीं है, यह भी ग्रुप में है, लेकिन ये सभी के सभी आपके अल्काई मेटल्स के लिए जाने जाते हैं जो कि यह उनमें शामिल नहीं है, इसलिए आपका आंसर ये था। और इसके बाद में मैं आप लोगों को इमेज दिखा देती हूँ, देखिएगा। इस इमेज को सेव कर लेते हैं, फिर मैं प्रॉपर आप लोगों को सेव।
ये देखिएगा, ये आप लोगों को दिखाई पड़ रहा है यहाँ पे, आई थिंक दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक है, ठीक है। आ, ये क्लियर हो गया आप लोगों को अभी, जिसमें कि आपका सोडियम भी है, लिथियम भी है एंड रुबिडियम भी है, जो कि हाइड्रोजन है, ये सभी के सभी ग्रुप वन में तो है, चारों के चारों ही ग्रुप वन में थे, बट जो कि हाइड्रोजन है यह अल्काई मेटल्स में नहीं आता है, बाकी सभी आपके अल्काई मेटल्स में आते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। इसीलिए वहां पर आपका हाइड्रोजन सही आंसर था, बाकी ये चारों के चारों ही आप लोगों ने इसको आंसर बताया था, ये आप लोगों का गलत था, ठीक है। चलिए द नेक्स्ट हमारा अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ जाते हैं। छत्तीसगढ़ की बैलाडीला श्रेणी निम्नलिखित में से किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा। चलिए ओके, आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा। सो यह है आयरन ओर, अपने आयरन ओर यानी कि लौह अयस्क के लिए यह जाना जाता है। ओलंपिक ध्वज में छल्लों की कुल संख्या डैश है, कितनी है बताएंगे। ओलंपिक गेम्स की अगर बात करें तो आप सभी को याद होगा कि भाई 1896 में जो कि मॉडर्न ओलंपिक गेम्स हैं इनकी शुरुआत हुई थी। सबसे पहली बार इनका जो कि आयोजन है यह एथेंस में किया गया था। देन इसके बाद धीरे धीरे करके इसका सिंबल, फ्लैग एंड जो मशाल है एंड साथ ही इसका मोटो, ये धीरे धीरे करके इसमें ऐड किया गया था। सो 1914 में 1914 में इसका फ्लैग बना था, है ना। एंड सबसे पहली बार 1920 में जब ओलंपिक गेमों का आयोजन हुआ था तब इसके ध्वज को फहराया गया था, याद रखिएगा, ठीक है। और इसका जो फ्लैग है इसमें पांच छल्ले हैं, जिसमें कि पांच कॉन्टिनेंट को दर्शाया जाता है पांच कलर में ही, जिसमें कि अफ्रीका है ये ब्लैक कलर का छल्ला दर्शाता है, ठीक है। और अगर यूरोप की बात की जाए तो यूरोप कैसा है, यूरोप यहाँ पर ब्लू कलर के छल्ले को यहाँ पर दर्शाता है, ठीक है। इसके साथ ही अगर हम ऑस्ट्रेलिया की बात करेंगे तो यह ग्रीन कलर का छल्ला दर्शाता है। अमेरिका की अगर बात की जाए तो अमेरिका रेड कलर का छल्ला दर्शाता है। एशिया की अगर बात की जाए तो एशिया यहाँ पर येलो कलर का छल्ला दर्शाता है। तो ये कुछ यहाँ पर छल्लों के कलर हैं एंड कॉन्टिनेंट है जो कि इन्हें दर्शाते हैं, ठीक है। आगे आ जाते हैं क्वेश्चन पर, आंसर कीजिएगा। तारीख ए फिरोज शाही के लेखक कौन है बताइए, आंसर कीजिएगा। वॉइस प्रॉब्लम है क्या? चलिए आंसर करेंगे सभी के सभी, क्या हो जाएगा। तारीख ए फिरोज शाही के लेखक कौन है ये आप लोगों को बताना है। आंसर करेंगे सभी, क्या हो जाएगा। नो, ओके, यहाँ पर याद रखिएगा ग्यासुद्दीन बर्नी। ग्यासुद्दीन बर्नी ने जो कि तारीख ए फिरोज शाह थी, यह कुछ 1356 के टाइम पर लिखी थी। अगर आपको याद हो, हमने कल इसके ऊपर क्वेश्चन किया था, कल शाम को सात बजे की क्लास में, याद है किसी को? जिसमें पूछा गया था कि इसने तारीख ए फिरोज शाही का जो फ़र्स्ट एडिशन है वो 1356 में लिखा था एंड सेकंड एडिशन इसने कितने साल बाद लिखा था? सो टू इयर्स के बाद इसने उसका सेकंड एडिशन लिखा था, ठीक है। आंसर कीजिएगा। हेमिस महोत्सव भारत के किस राज्य में व्यापक रूप से मनाया जाता है, बताएंगे। हेमिस फेस्टिवल की अगर बात करें तो हेमिस फेस्टिवल की अगर बात करें तो क्या हो जाएगा, यह मनाया जाता है लद्दाख में। आप याद भी रख सकते हैं हेमिस नेशनल पार्क से। हेमिस नेशनल पार्क जो कि भारत का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है अकॉर्डिंग टू एरिया, यह लद्दाख में ही है। द नेक्स्ट अगला क्वेश्चन हमारा, निम्नलिखित में से किस बाघ अभ्यारण्य के राष्ट्रीय उद्यान और राज्य में उनकी स्थिति का गलत मिलान है? आंसर कीजिएगा। काफी आसान क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, आंसर कीजिए। मानस बाघ अभ्यारण्य की बात करेंगे असम में है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की बात करेंगे मध्य प्रदेश में है, बट अगर हम सुंदरबन की बात करेंगे तो पश्चिम बंगाल प्लस बांग्लादेश में है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा कि ये आपका गलत है, है ना। बाकी जिम कॉर्बेट उत्तराखंड में है, सी ऑप्शन गलत था। यामिनी कृष्णमूर्ति को 1977 में डैश से सम्मानित किया गया था, पद्मश्री से या फिर कबीर सम्मान से, कालिदास सम्मान, संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। आंसर कीजिएगा जी, बताएंगे सभी क्वेश्चन में आंसर करके क्या हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है, इन्हें संगीत नाटक अकादमी, संगीत नाटक अकादमी जो कि है भारत में एज अ नेशनल लेवल पर डांस फॉर्म या म्यूजिक से रिलेटेड जो अवार्ड दिए जाते हैं वह संगीत नाटक अकादमी ही देती है। आगे आ जाते हैं क्वेश्चन पर, आंसर कीजिएगा। निम्नलिखित में से किस देश ने कभी ओलंपिक खेलों का आयोजन नहीं किया है? आंसर कीजिएगा। कौन है यहाँ पर जिन्होंने कि कभी भी ओलंपिक खेलों का आयोजन नहीं किया है? दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, जापान की चीन, बताइए। बताएंगे किसने कभी आयोजन नहीं किया है। जापान ने तो किया है, अभी लास्ट टाइम ही किया था। चीन ने भी किया हुआ है, बाकी के बारे में बताइए जरा। बिल्कुल सही, क्या हो जाएगा? साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका ने अभी तक एक बारी भी इसका आयोजन नहीं किया है। इवन अगर हम भारतीय उपमहाद्वीप की बात करें तो भी आयोजन नहीं किया गया है। एंड काफ़ी ऐसे क्षेत्र हैं जैसे कि मिड एशिया का पोर्शन है, इन्होंने भी कभी ओलंपिक खेलों का आयोजन नहीं किया है। एंड अमेरिका जो मिड वाला पोर्शन है उन्होंने भी कभी ओलंपिक खेलों का आयोजन नहीं किया है, ठीक है। आगे आ जाते हैं, निम्नलिखित में से कौन कर्नाटक से हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की ख्याल शैली का भारतीय गायक था? बताएंगे। कर्नाटक से हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की ख्याल शैली से रिलेटेड है, इनमें से वह कौन है? आंसर कीजिए।
बहुत बढ़िया, क्या हो जाएगा? गंगूबाई हंगल को जाना जाता है। द नेक्स्ट 1976 में विश्व प्रसिद्ध कुचिपुड़ी नृत्य जोड़ी डैश द्वारा राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नाट्य तरंगिणी की स्थापना की गई थी। तो बताएंगे कि कौन सी जोड़ी के द्वारा राष्ट्रीय राजधानी के क्षेत्र में नाट्य तरंगिणी की स्थापना की गई थी, वह कौन सी जोड़ी है बताइए। आप लोगों के आंसर आज वैसे सही जा रहे हैं। राधा और राजा रेड्डी के द्वारा नाट्य नाट्य तरंगिणी की स्थापना की गई थी। सो बिल्कुल सही है, वैसे ये प्रीवियस क्वेश्चन है, तो आंसर आपका सी ऑप्शन यहाँ पे रहेगा। निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण फेंकने वाले खेलों के आयोजनों में प्रयोग किया जाता है बताएंगे। इनमें से वह कौन सी चीज है जिसे कि फेंकने वाली चीजों में उपयोग की जाती है बताइए। आयरन रोड का यूज किया जाता है, इंडियन क्लब का यूज किया जाता है, शॉटपुट का या आयरन रिंग का यूज किया जाता है। ऑफकोर्स शॉटपुट क्या हो जाएगा? शॉटपुट। शॉटपुट जो कि होता है यह एक भार होता है, गोले जैसा भार होता है शॉटपुट में, जिसमें कि फेंका जाता है। उसमें दीपा मलिक की बात करते हैं। दीपा मलिक, आपने नाम सुना है दीपा मलिक का? दीपा मलिक जो कि एक पैरा एथलीट है, ठीक है, एंड इन्होंने अभी 2016 वाले जो पैरा एथलीट रहे थे, पैरालंपिक गेम्स रहे थे, तो उनमें एज अ पैरा एथलीट इन्होंने पार्टिसिपेट किया था एंड इन्होंने शॉटपुट में मेडल भी जीता था दीपा मलिक ने। तो यह शॉटपुट से ही बिलोंग करती हैं। आगे आ जाते हैं क्वेश्चन पर। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति को ग्रामी पुरस्कार के लिए नामांकित नहीं किया गया है बताइए। इनमें से वह कौन से व्यक्ति हैं जिन्हें कभी ग्रामी अवार्ड के लिए नामांकित नहीं किया गया है? ग्रामी अवार्ड की बात की जाए 1959 में इनकी शुरुआत हुई है एंड यह म्यूजिक के फील्ड में यहाँ पर दिए जाते हैं। इवन म्यूजिक के फील्ड में दिए जाने वाले यह हाईएस्ट अवार्ड जाने जाते हैं in the world, highest award. जैसे कि ऑस्कर अवार्ड है ना, ऑस्कर अवार्ड है सिनेमा जगत में हाईएस्ट अवार्ड के लिए जाने जाते हैं। सेम ऐसे ही ग्रामी अवार्ड भी हैं जो कि म्यूजिक के फील्ड में दिए जाने वाले हाईएस्ट अवार्ड के लिए जाने जाते हैं। आंसर करके बताएंगे भाई क्वेश्चन में क्या हो जाएगा आपका यहाँ पे आंसर, फटाफट से चलिए। किनको कभी नॉमिनेट नहीं किया गया है, आंसर करेंगे सभी, क्या हो जाएगा? रिक्की रिक्की केज को तीन बार मिल चुका है ग्रैमी अवार्ड। हाँ, लता मंगेशकर जी हैं, लता मंगेशकर जी हैं जिन्हें कि भारत की स्वर कोकिला कहा जाता है। भारत रत्न अवार्ड भी दिया जा चुका है इन्हें 1991 में। इन्हें कभी ग्रैमी अवार्ड के लिए नॉमिनेट नहीं किया गया, ठीक है, याद रखिएगा। तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, ए ऑप्शन आपका आंसर यहाँ पे रहेगा, ठीक है। द नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन अमूवेबल फिस्ट के लेखक हैं, आंसर कीजिएगा।
चलिए बताएंगे सभी के सभी क्या हो जाएगा यहाँ पे, आंसर कीजिएगा और क्लास को भी लाइक कर दीजिएगा। याद रखिएगा अर्नेस्ट हेमिंगवे इस बुक के लेखक के रूप में जाने जाते हैं। निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने एशियाई खेल 2022 में महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल में स्वर्ण पदक जीता है? बताइए, आंसर कीजिएगा। आज देखते हैं, मुझे लगता है कि आई थिंक 100 मेडल्स के आसपास तो रियली इंडिया के मेडल्स बनेंगे ही एशियन गेम्स के अंदर। बताएंगे कि यह कौन सी खिलाड़ी हैं। 2022 इनका जो शेड्यूल था ना एशियन गेम्स का, यह 2022 के लिए था, बट इन्हें पोस्टपोन कर दिया गया था 2023 के लिए, जो कि चाइना के हांगझाऊ शहर में इनका आयोजन किया जा रहा है। एंड इसमें याद रखिएगा कि पलक गुलिया है जिन्होंने कि 10 मीटर एयर पिस्टल में भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन पर, आंसर करेंगे द नेक्स्ट. आईएमडी की 2023 विश्व प्रतिस्पर्धा रैंकिंग में भारत का स्थान क्या है, ये आपको बताना है। आईएमडी की बात कर ले तो यह है international, international institute, institute for management, for management development, management development, यह इसकी फुल फॉर्म है जिसके द्वारा यह सूचकांक यहाँ पर जारी की गई है। आपको बताना है कि भारत की जो रैंक है इसमें क्या है और फर्स्ट नंबर पर जो देश है इसमें वह कौन सा है। आंसर कीजिएगा। चलिए क्या हो जाएगा बताएंगे सभी के सभी। चलिए तो क्या हो जाएगा यहाँ पर 56 इस बार भारत की रैंक यहाँ पर रही है, ठीक है। लास्ट टाइम जब यह 2022 में इसकी रैंक जारी की गई थी तो भारत की 52 इसमें रैंक रही थी। वहीं अगर मैं फर्स्ट नंबर की बात करूं तो फर्स्ट नंबर पर कौन सा देश है बताओगे? फर्स्ट नंबर पर कौन सा देश है? फर्स्ट नंबर पर है यहाँ पर स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड इसमें फर्स्ट नंबर पर है। सेकंड पर है लग्जमबर्ग। द नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व रेबीज दिवस 2023 का विषय क्या है बताएंगे। चलिए 2023 की जो थीम रही है ये आप लोगों को बतानी है क्या है, आंसर कीजिएगा। इसके साथ ही इसमें एक चीज और याद रखिएगा कि वर्ल्ड रेबीज, रेबीज की बात करते हैं तो यह एक जूनोटिक रोग है जो कि जनरली पागल जानवर के काटने की वजह से यह होता है। एंड 5 से लेकर के 14 साल के जो बच्चे होते हैं वह ज़्यादातर इस बीमारी के शिकार होते हैं। अ, 2007 से इसके मनाए जाने की शुरुआत हुई है, जो कि यह हर वर्ष 28, क्या हो जाएगा, 28 जनवरी को यह यहाँ पर शायद सितंबर को मनाया जाता है। रुकिए, सितंबर को, 28 सितंबर को जो कि है भाई इसका आयोजन यहाँ पर होता है, मतलब कि यह मनाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। अब आपको बताना है कि इसकी थीम क्या है, आंसर कीजिए।
हाँ बिल्कुल 28 सितंबर को मनाया जाता है। For all for one and one health for all, जो कि ए ऑप्शन में आपको दिया गया है। क्या हो जाएगा कि भाई यह इसकी थीम है। द नेक्स्ट है हमारा कि भारत ने पाकिस्तान को हराकर के पुरुषों की स्क्वैश टीम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता है। बताएंगे कि यह कौन सी टीम है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्ति टीम में नहीं था, बताइए। स्क्वैश टीम स्पर्धा में भारत ने यहाँ पर गोल्ड जीता है और कौन था जो कि इसमें शामिल नहीं था, बताएंगे। सी ऑप्शन। पंकज आडवाणी किस स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं? यह स्नूकर एंड बिलियर्ड से बिलोंग करते हैं। यह snooker and billiard, snooker and billiard से यह बिलोंग करते हैं, जो कि एक बोर्ड पर खेला जाता है बॉल के साथ में। और स्क्वैश अगर गेम की बात करें ना, तो जैसे कि टेनिस होता है ना, टेनिस में क्या होता है कि दोनों साइड प्लेयर्स होते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि बॉल पर वह बॉल को हिट करते हैं, जिसमें कि एक अपोजिट वाला मतलब दो मेंबर्स होते हैं ना, तो वह सामने बॉल को हिट करके उसके पास आती है, उससे उसके पास आती है। ये वाला होता है स्नूकर का, याद रखिएगा। एंड पंकज आडवाणी यहाँ पर सॉरी स्क्वैश होता है वह, और Pankaj Advani billiards and snooker से बिलोंग करते हैं। तो आप लोगों ने स्पोर्ट का नाम पहचाना ही नहीं। नेक्स्ट, सुब्रतो कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा। चलिए अजय बहुत ज्यादा ही लेट हो गए, अब तो क्लास के ऑफ होने का टाइम आ गया। चलिए देखते हैं सुब्रतो कप की बात कर लेते हैं। तो भाई यह फुटबॉल से रिलेटेड है। इसके साथ ही रोवर्स कप की बात कर लीजिए, रोवर्स कप फुटबॉल से रिलेटेड है। डूरंड डूरंड कप यहाँ पर फुटबॉल से रिलेटेड है, है ना। इसके साथ ही संतोष ट्रॉफी फुटबॉल से रिलेटेड है, संतोष ट्रॉफी याद रखिएगा। एंड यूरो कप हुआ, यूरो यूरो कप ये भी आपका किससे रिलेटेड है? फुटबॉल से रिलेटेड है। द नेक्स्ट है हमारा कि सितंबर महीने में बेरोजगारी दर क्या रही है, बताइए। कंपेयर टू अगस्त के या फिर अगर 2023 की बात करें तो सबसे कम बेरोजगारी दर का जो रेशो रहा है वह सितंबर के महीने में ही रहा है। तो आपको बताना है कि कितना रेशो रहा है, आंसर कीजिएगा। फाइनेंशियल रील्स नहीं मिल सकती है। चलिए याद रखिएगा seven point seven point zero nine percent यहाँ पर रहा है एंड सबसे कम सबसे कम सितंबर के महीने में ही रहा है बेरोजगारी दर, ये याद रखिएगा 2023 में। बल्कि लास्ट वन ईयर की अगर बात करें 2023 के सितंबर से लेकर के 2023 के सितंबर तक, तो सबसे कम इस बार के सितंबर माह में ही रहा है। भारत और बांग्लादेश ने उमरोई मेघालय में वार्षिक संयुक्त सैन्य अभ्यास डैश का इलेवेंथ नंबर का एडिशन शुरू किया है, उसका क्या नाम है बताइए।
चलिए आंसर कीजिएगा सभी, क्या हो जाएगा। देखो अगर हम बोंगो सागर की बात करें तो यह है भारत और बांग्लादेश की नेवी के बीच में की जाने वाली एक्सरसाइज है, याद रखिएगा बांग्लादेश एंड इंडिया के बीच में की जाने वाली एक्सरसाइज है। संप्रीति की बात कर लेते हैं तो इस बार भारत और बांग्लादेश की आर्मी के बीच में एक मिलिट्री एक्सरसाइज जो कि हुई है, यह संप्रीति थी, जिसका नाम जो कि इस बार इसका इलेवेंथ नंबर का एडिशन यहाँ पर रहा था। यदि हम सूर्य किरण की बात करें तो भारत और नेपाल के बीच में होती है, है ना। और अगर हम एक्वेरिन की बात करें, ई आएगा यहाँ पर, यदि हम एक्वेरिन की बात करें तो यह एक्सरसाइज किसके बीच में होती है? एक्वेरिन इंडिया और किस देश के साथ में इस एक्सरसाइज का आयोजन किया जाता है? किसी का आंसर नहीं आया। मालदीव्स के साथ में किया जाता है। 2023 में भौतिकी के लिए नोबेल पुरस्कार पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है बताएंगे। नोबेल प्राइज कल मंडे को कंप्लीट हो जाएंगे नोबेल प्राइज, जो कि छह फील्ड में दिए जाते हैं, छह क्षेत्रों में नोबेल प्राइज दिए जाते हैं। तो कल लास्ट इकोनॉमिक्स में अनाउंसमेंट हो जाने के बाद पूरा का पूरा डेटा हमारे पास आ जाएगा। तो कल मंडे को मैं आपको सेवन पीएम की क्लास में कराऊंगी नोबेल प्राइज के ऊपर, नोबेल प्राइज, ठीक है। चलिए आंसर कीजिएगा सभी क्वेश्चन में क्या हो जाएगा यहाँ पर। बिल्कुल पियरे हैं, एंड फेरेंक हैं, एनी है, इन सभी को दिया गया है फिजिक्स में नोबेल प्राइज। तो क्या रहेगा, डी ऑप्शन आंसर हमारा जाएगा। भारत के स्केटिंग दल ने एशिया खेलों में अपना डैश पदक जीता है। कौन से नंबर का पदक इन्होंने जीता है ये आपको बताना है। चलिए सरकारी ऑप्शन, चलिए आंसर कीजिएगा। खैर यहाँ पे क्वेश्चन में क्या आप लोगों का आंसर यहाँ पे जाएगा, फटाफट से बताएंगे भाई सभी के सभी क्वेश्चन में कौन सा स्थान भारत का रहा है। बहुत सही, भारत ने इस बार भारत की जो स्क्वैश टीम दल रही है इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है, यानी कि इनकी जो पोजीशन है यह है फर्स्ट रही है। मालदीव में राष्ट्रपति किस चुनाव किसने जीता है इस बार बताइए। मालदीव की बात करें, आंसर कीजिएगा, हमारा सबसे छोटा पड़ोसी देश है, मात्र 300 किलोमीटर स्क्वायर में इसका एरिया है। कैपिटल की बात करेंगे तो क्या हो जाएगा, माले इसकी कैपिटल है, ठीक है। और यहाँ पर करेंसी क्या चलती है, करेंसी का नाम बताइए, बिल्कुल सही। एंड मोहम्मद मुइजू जो कि है, मोहम्मद मुइजू यहाँ पर प्रेसिडेंट के रूप में इलेक्टेड किए गए हैं, यानी कि यह यहाँ के प्रेसिडेंट बने हैं। अच्छा, मालदीव की करेंसी बताइए कि यहाँ की करेंसी क्या है।
कोई बात नहीं सोनू, गर्व की बात भी बढ़ रही है। चलिए आंसर कीजिएगा। बट जितने भी लोगों ने गोल्ड मेडल जीता है वो आप लोगों को याद करने होंगे, तो क्वेश्चंस तो बनेंगे ही। अरे भाई मैंने करेंसी पूछी है, कैपिटल नहीं पूछी है। माले तो बता रहे हो आप, या जो आता है वो बताते हैं, जो नहीं आता है वो नहीं बताते हैं। हाँ, अभी तक आप लोगों ने मालदीव की करेंसी तक नहीं बताई है, किसी का भी आंसर नहीं करेंसी के ऊपर। झांसी ओके, तो चलिए याद रखिएगा रुपया, रुपया करेंसी है यहाँ की, ठीक है। द नेक्स्ट है कि भाई हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश ने हंड्रेड परसेंट गांव को ओडीएफ यानी कि यहाँ पर ओपन डिफेक्शन फ्री प्लस का दर्जा हासिल किया है? आंसर कीजिएगा। किस केंद्र शासित प्रदेश ने हंड्रेड परसेंट यहाँ पर ODF plus it means open defecation free plus का दर्जा हासिल किया है, यानी कि एक तरह से खुले में शौच मुक्त केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा किसे मिला है? तो यह मिला है जम्मू कश्मीर राज्य को। याद रखिएगा हाल ही की ये न्यूज है। क्या आंसर रहेगा आपका? सी ऑप्शन। द नेक्स्ट, रसायन विज्ञान में 2023 का नोबेल पुरस्कार मोंगी जी मोंगी जी बावेंडी, लुइस ई ब्रूस और एलेक्सी आई इकेमोव को निम्नलिखित में से किस खोज के लिए प्रदान किया गया है? आंसर कीजिएगा। किस खोज के लिए इन्हें केमिस्ट्री में नोबेल प्राइज दिया गया है, ये आपको बताना है। इन तीन लोगों को केमिस्ट्री में, फिजिक्स में भी तीन लोगों को ही दिया गया है। पीस के लिए एक को ही नोबेल प्राइज मिला है। मेडिसिन के फील्ड में दो लोगों को नोबेल प्राइज मिला है। एंड कल मंडे को याद रखिएगा, मंडे को सेवन पीएम की जो क्लास रहेगी उसमें हम लोग नोबेल प्राइज के ऊपर क्लास करेंगे, नोबेल प्राइज के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे। आज की जो सेवन पीएम की क्लास रहेगी इसमें हम लोग एशियन गेम्स के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। आज सेवन पीएम की क्लास में एशियन गेम्स के ऊपर क्वेश्चंस करेंगे। सो, इनकी अगर बात करते हैं तो for discovery and synthesis of quantum dots के लिए, यानी कि क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए इन्हें नोबेल प्राइज दिया गया है। क्या आंसर रहेगा? सी ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है। द नेक्स्ट है कि फिफ्टींथ नंबर का जो कि भारत अंतर्राष्ट्रीय बुनाई मेले का आयोजन किया गया है, ये आपको बताना है कि इसका आयोजन किस शहर में किया जा रहा है, ठीक है। और इस क्वेश्चन का जो आंसर है आप सभी मुझे होमवर्क में करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को ऑफलाइन कमेंट करने के लिए कर रही हूँ, आप सभी के सभी अपने होमवर्क वाले क्वेश्चन का आंसर जरूर करेंगे। साथ ही सेवन पीएम की क्लास को मत भूलिएगा, सात बजे की जो अपनी क्लास रहेगी।
इसमें एशियन गेम्स के ऊपर हम करेंगे, तो आप सभी सेवन पीएम की क्लास में जरूर समय से जुड़ जाइएगा आज की क्लास में, ठीक है। इसके साथ ही भाई आप सभी यहाँ पर अनअकैडमी की वेबसाइट पर जाकर के SSC एग्जाम्स की तैयारी के लिए, जिसमें कि आप लोग अनअकैडमी वेबसाइट पर जाएंगे, वहां पर अपना जो कैटेगरी है यानी कि SSC एग्जाम्स नॉन टेक्निकल, जो कि यहाँ से आप अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर आपके कॉन्टैक्ट में जो कोई और अदर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो भी अपनी कैटेगरी को यहाँ पे सिलेक्ट करके जो भी अपकमिंग बैच है उनसे यहाँ पर जुड़ सकते हैं, जिसमें कि फाउंडेशन बैच Delhi police एमटीएस के लिए यहाँ पर अभी 12 अक्टूबर से स्टार्ट होगा। वीर बैच SSC GD कांस्टेबल 2024 के लिए 12 अक्टूबर से स्टार्ट होगा। लक्ष्य बिहार SSC बैच ये आपका 12 अक्टूबर से स्टार्ट होगा एंड सीजीएल के लिए भी बैच यहाँ पर आपका चल रहा है जो कि अभी 5 अक्टूबर से स्टार्ट हुआ है। All India ranker batch faculties के नाम आपको दिए गए हैं एंड 28 सितंबर से अर्जुन बैच यहाँ पर स्टार्ट हुआ है। तो मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आप लोग यहाँ पर मेरे कोड को यूज कीजिएगा जो कि है SOTY, मेरे नाम के साथ का कोड है Sonam tyagi, यानी कि SOTY। और इस कोड को यूज करते हुए आप यहाँ पर अपना 1 ईयर या फिर 2 ईयर का Subscription यहाँ पर ले सकते हैं एंड मैक्सिमम डिस्काउंट आप लोगों को जो भी यहाँ पर करंट टाइम में चल रहा होगा अनअकैडमी पर, वह आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। चलिए तो फिर आज की क्लास को यहाँ तक रखते हैं। जिन्होंने लाइक नहीं किया है अभी तक क्लास को लाइक कर दीजिएगा। शाम को 7 बजे और फिर कल मंडे को सुबह 11 बजे अपनी क्लास से हम लोग यहाँ पर जुड़ते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। So thank you students and जय हिंद, जय भारत।